ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हम बनाएँगे मटर का नाश्ता, जो कि बहुत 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 टेस्टी और बहुत हेल्दी होगा। और ये देख सकते हैं कितना प्यारा, कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो चलिए देखते हैं कि ये हमने मटर का नाश्ता कैसे बनाया है, जो कि आपको बहुत पसंद आने वाला है। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए गाइस, हमने इसमें दो ग्लास पानी रख दिया है बॉयल होने के लिए। तो इस समय मटर काफ़ी अच्छी आ रही है, तो उसके नाश्ते डिफरेंट डिफरेंट बना सकते हैं हम। तो ये देख सकते हैं इसको, इसमें मटर को हम बॉयल करेंगे, मगर बॉयल करने का तरीका भी देख लें। इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून नमक और अब डालेंगे एक टेबल स्पून के करीब चीनी, क्योंकि हम अगर चीनी और नमक दोनों ही डालेंगे, एक तो उसका चीनी डालने से उसका मीठापन भी बना रहेगा और नमक और चीनी दोनों डालने से उसका जो हरा रंग होता है ताज़ा, वो भी बना रहेगा। अगर आप फ्रोजन मटर लेते हैं तो उसमें ये प्रक्रिया करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देख सकते हैं, अब इसमें हम एक बाउल अपनी डाल देंगे हरी मटर, क्योंकि हम हरी मटर ले रहे हैं, क्योंकि इस टाइम बहुत अच्छी सी हरी मटर आती है। तो ये देख सकते हैं, हमने एक मिनट उबाल लिया है, इसको बॉयल किया है, लेकिन फोल्ड कर देख रहे हैं, मगर अभी मटर हमारी बॉयल नहीं हुई है, तो हम उसको फिर से ढक देंगे। ये देखिए गाइस, हम इसमें कुछ पालक भी ऐड करेंगे, जिससे कि बच्चों को काफ़ी हेल्दी नाश्ता मिले। और ये हमने मिर्च ले रखी है स्वाद के अनुसार। ये कुछ पालक के पत्ते हमने कट करके रखे हैं, जो कि हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। तो ये देखिए, फिर से हम देखेंगे अपने मटर को बॉयल कर निकाल करके। तो उसी तरह से एक मटर का दाना लेंगे और इसको हम तोड़ के देख लेंगे, अगर अच्छे से पक गई होगी तो वो हमारा मटर बॉयल हो चुका है। तो चलिए देख लेते हैं कि आगे और क्या करना है। ये देखिए गाइस, एक बाउल हमने ले लिया है कच्चा चावल। आप ये कोई भी राइस ले सकते हैं जो भी आप घर में खाते हैं। तो देखिए हाफ राइस हमने इसमें डाल दिया है एक बाउल का, और इसमें कुछ इंग्रेडिएंट हम ऐड करेंगे ग्राइंड करने के लिए। देखिए एक मीडियम साइज़ का प्याज और जो हरी मिर्च ली थी स्वाद के अनुसार वो डालेंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा जो कि हम छील के डाल दिए हैं। और ये देखिए कुछ पालक डाल देंगे इसमें। पालक डालने से जो हमारा चावल वावल का कलर है वो बिल्कुल बढ़िया ग्रीन हो जाएगा। अब हम इसमें डाल रहे हैं हाफ मटर, तो ये देखिए एक बार हमने ग्राइंड कर लिया है। अब जो भी बचा था हमारा, हम उसको भी डाल लेंगे, क्योंकि हमारा मिक्सी का जार जो है वो थोड़ा सा बड़ा है। आपके पास अगर छोटा जार है तो आप इसको दो बार में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो अब जो पालक और मटर बची थी, राइस वगैरह, वो भी हमने डालकर ग्राइंड कर लिया। तो देखिए अब हम कुछ दो से तीन स्पून दही ले रहे हैं, जो कि इसमें ऐड करेंगे। पानी का यूज़ हमने नहीं किया है, हमने दही डाला हुआ है। अगर आपको लगे कि हाँ थोड़ा सा पीस नहीं रहा, ग्राइंड नहीं हो रहा अच्छे से, स्मूथ पेस्ट नहीं बन रहा, तो आप थोड़ा सा पानी ले सकते हैं। पानी की जगह पर हमने फिटा हुआ दही लिया हुआ है। तो ये देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ना ज़्यादा फ्लोइंग होनी चाहिए, मतलब ना ज़्यादा लिक्विडी होनी चाहिए, ना ज़्यादा थिक होनी चाहिए, अच्छे से होनी चाहिए। ये देखिए गाइस, कुछ हमने ली हुई है गाजर, जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है, ग्रेट करके डालेंगे। ये हमने लिया है कैबेज यानी बंद गोभी, उसको भी हमने महीन बारीक काट लिया है, डालेंगे। और ये जो हमने हरी पत्तियाँ पालक की बचा के रखी थी, उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको हम मिक्स करेंगे। देखिए अभी हमने इसमें नमक नहीं ऐड किया हुआ है, तो अब हम नमक इसमें बाद में ऐड करेंगे। तो इसको मिक्स करते हैं अच्छे से। गाइस आप सब जानते होंगे पालक में आयरन वगैरह होता है और बंद गोभी में भी होता है, तो इस वजह से बच्चों को ये सब देना बहुत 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 ज़रूरी होती है। ये एक तो मौसमी सब्जियां हैं। ये देखिएगा इसमें हमने डाला हुआ है गरम मसाला, क्योंकि इस समय ठंडक का मौसम है तो गरम मसाला थोड़ा सा डाल कर देंगे तो अच्छा रहेगा। और गरम मसाले में सारे मसाले होते हैं। तो ये देखिए हमने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। इसमें आप चिली फ्लेक्स वगैरह डाल सकते हैं, ऑर्गेनो डाल सकते हैं, बट हम ये सिंपल सा नाश्ता बना रहे हैं बिल्कुल, जो कि बिल्कुल सिंपल है। और एक बात और गाइस, इसको आप अप्पे पैन में भी डालकर बना सकते हैं, जो कि अप्पे पैन हमारे पास है नहीं, तो हमने ऐसे ही तवे पे बनाना बताया है। तो आप देख सकते हैं। ये देखिए गाइस, हाफ हम डालेंगे, अलग कटोरी में निकालेंगे, क्योंकि इसमें हम दो तरीके से बताएंगे। एक हम इनो डालकर बताएंगे और एक हम बिना इनो का नाश्ता बनाना बताएंगे कि जैसे अगर इनो नहीं है तो भी आप बना सकते हैं इसका नाश्ता, और अगर आपके पास बेकिंग सोडा है तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हम इसमें थोड़ा सा इनो फ्रूट सॉल्ट डालेंगे, हाफ टेबल स्पून। ये देख सकते हैं हाफ टेबल स्पून हमने इनो डालेंगे। और इसको एक्टिवेट करने के लिए हम इस पर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, क्योंकि पानी डालेंगे तो ये हमारा एक्टिवेट हो जाएगा और इससे बैटर जो होगा हमारा ये फ्लफ़ी बनेगा।
और जो हम नाश्ता भी बनाएँगे, अब लास्ट में इसका हम दिखाएँगे भी कि इनो डालकर बनाने से और सिंपल बनाने से नाश्ता क्या डिफरेंस है। तो बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, हम आगे दिखाएँगे। तो ये देखिए, हमने अपना तवा ले लिया है जो कि आयरन का है हमारा तवा। तो उसको हमने अच्छे से ग्रीस कर लिया है तेल से, ऑयल से। और अब इस पर हम डालेंगे अपना बैटर। ये देखिए, हम ऑयल लगा रहे हैं इसमें। तो तवा हमारा हो जाएगा, तब हम इस पर एक लैडर भर के, ये देखिए, हम इस पर बैटर अपना फैला देंगे और इसको अच्छे से सेफ देते हुए ढककर पकाएंगे। इसकी फ्लेम जो होगी वो बिल्कुल नॉर्मल, बिल्कुल हल्की रहेगी, जिससे कि जले नहीं। और ये देख सकते हैं आप, इसमें एयर बबल्स बने हुए हैं क्योंकि हमने इसमें इनो डाला था, इस वजह से ये अच्छे से अंदर तक कुक होगा और ये क्रिस्पी भी बहुत अच्छे से बनेगा। तो ये देखिए, इसको हम पलट कर सेकेंगे। क्रिस्पी होने तक इसे हम सेक लेंगे अच्छे से, जिससे कि हमारा कच्चा ना रहे। ये देखिए, कलर चेंज हो चुका है, तो इसका मतलब ये हमारा पक चुका है। तो इसको हम टर्न कर लेंगे। देख सकते हैं गाइस, कितना प्यारा, कितना यम्मी लग रहा है देखने में। तो इसको ऐसे ही उलटते पलटते हम सेंक लेंगे। कलर आप देख ही सकते हैं कि कितना प्यारा आया हुआ है ग्रीन। तो इसको हम निकाल कर अलग रखेंगे और इसी तरह से हम बाकी के भी सारे सेक लेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, दूसरा हमने बनाया हुआ है। तो इसी तरह ये देखिए, ये जो दूसरा बैटर हमने लिया था बिना इनो का, जिसमें हमने इनो ऐड नहीं किया था या फिर इनो बेकिंग सोडा कुछ भी ऐड नहीं किया था, ये हमने ले लिया है दूसरा बैटर, इसी में डाल दिया अपना ताकि फेंटते हुए हमें बने। तो इसका भी हम ये देखिए उसी तरह से उसी तवे पे इसको भी हम सेक लेंगे। ये देखिए, उसी तरह से फैलाते हुए इसे भी हम सेक लेंगे, अच्छे से सेक देंगे। ये देखिए, उस तरह से ढक के पका रहे हैं। इसमें ये देख सकते हैं आप गाइस, ये थोड़ा सा फूला कम है और इसमें एयर बबल्स भी नहीं बने हुए हैं अच्छे से। इनो डालने से बस यही होता है कि उसमें एयर बबल्स बन जाते हैं, वो अच्छे से सीख जाता है और इसमें एयर बबल्स नहीं बने हैं। बस ये देख सकते हैं, जो इनो से हमने बनाया था वो थोड़ा सा सॉफ्ट है, तो आप आराम से देख सकते हैं, थोड़ा सा जैसे ब्रेड नहीं फूली फूली होती है उसी तरह से ये फूल गया था इनो वाला। और ये देखिए हमारा बिना इनो का बनकर रेडी है। तो इसी तरह से हम बाकी के भी सारे सेक लेंगे उलटते पलटते धीमी फ्लेम पर।
ये देखिए, हटाएंगे इसको भी और इसी तरह से दूसरे भी सेक लेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमारे सारे सिक करके तैयार हो चुके हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, आप लोग पहचान सकते होंगे इनो वाला कौन सा है और बिना इनो का कौन सा है। तो ये देखिए गाइस, ये इनो का है। तो जो इनो का है वो थोड़ा सा सॉफ्ट होता है और थोड़ा सा फ्लफ़ी होता है, ये देख सकते हैं, और थोड़ा सा मोटा भी होता है क्योंकि वो फूल जाता है। और जो थोड़ जो जिसमें हमने इनो नहीं ऐड किया हुआ है, ये देख सकते हैं, तो ये ज़्यादा हार्ड नहीं है, बट लेकिन जो है थोड़ा सा हार्ड है। तो आज की हमारी ये रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो please like, subscribe and share.